गाइस, आज हुआ कुछ ऐसा, घर पर आ गए बहुत से मेहमान दिवाली विश करने के लिए। तो घर पर नहीं थी कोई मिठाई और मैंने बनाई है झटपट मिठाई। इसे बनाने में सिर्फ 10 मिनट लगे और वो भी मज़े मज़े में। इसके लिए हम लेंगे एक पैन में एक कप दूध। आप एक कटोरी दूध ले लें और उसमें डालेंगे आधी कटोरी चीनी। मैंने ये कप से हाफ कप शुगर ली है और एक कप दूध। इसे मिलाएंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे, बीच बीच में से हाई भी कर सकते हैं। इसमें डालेंगे एक इलायची का पाउडर। अगर फ्रेश पीस के डालेंगे तो खुशबू बहुत अच्छी आएगी। इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच घी। देसी घी डाल सकते हो या जो भी आप डालते हैं। इसमें डालेंगे एक कप नारियल का बुरादा। डेसिकेटेड कोकोनट जो मार्केट में मिलता है आप डाल सकते हैं। आप इसको कुक करेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसे चलाते रहेंगे। और इसमें मैंने डाला है खुशबू के लिए केवड़ा वाटर। आपके पास रोज़ वाटर हो डाल सकते हैं, और अगर कुछ भी नहीं है तो हम इलायची डाल चुके हैं, उससे काफ़ी खुशबू आएगी। अब देखो बहुत जल्दी से 2-3 मिनट में ही जो नारियल था उसने सारा दूध को सोख कर लिया है। धीरे धीरे ये गाढ़ा हो गया है। हमारा जो मिक्स है ये देखिए उसकी कंसिस्टेंसी चेंज हो गई है, वो बिल्कुल चिपकने वाला हो गया है। और अब देखिए ये तली में बिल्कुल इकट्ठा होने लगा है। जब ये मटेरियल बिल्कुल अच्छे से इकट्ठा होने लगेगा और इसमें बिल्कुल थोड़ा सा मॉइस्चर रह जाएगा तो उसी स्टेज पर हम गैस को ऑफ कर देंगे। और इसमें मैंने ये लिया है आधा cup milk powder. Milk powder आप कोई भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें स्किम्ड वाला यूज़ किया है। आप डायरी वाइटनर भी ले सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर मिठाई के लिए स्किम्ड यूज़ होता है। वो मिल जाए तो अच्छा है और ना मिले तो डायरी वाइटनर वाला भी यूज़ कर सकते हैं। इसे मटेरियल के ठंडा होने पर ही डालें, नहीं तो इसके लम्स से बन जाएंगे, यानी डली डली सी बन जाएगी। और अब गैस की फ्लेम को हल्का चला देंगे फिर से, क्योंकि हमने ऑफ करके ठंडा करके मिल्क पाउडर डाला। और अब गैस की फ्लेम को फिर से चला देंगे लो पर, बिल्कुल धीमी आंच पर चलाएंगे और डालेंगे आधा चम्मच घी। ऐसा करने से ये देखिए इसने तली को बिल्कुल छोड़ दिया है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे 2 मिनट के बाद ही और इसमें इसे देखेंगे टेस्ट कर कर। आप देख सकते हो इसकी गोली बनने लगी है। इसका मतलब मटेरियल बिल्कुल रेडी है पेड़े बनाने के लिए। अब आप देखो हमने मटेरियल को गैस से निकाल लिया है और हम इसके बनाएंगे राउंड बॉल। इस तरह बॉल बनाएंगे, फिर उसे ये कोकोनट के बुरादा में इस तरह हिलाएंगे और इस बॉल को हाथ में लेकर ये देखिए फिर से एक बार राउंड बॉल बनाएंगे। अब बीच में से इस तरह उंगली से फिंगर से दबाव देकर बीच में हल्का सा दबाव दे देंगे। अब मैंने ये लिया है केसर स्टैंड्स और साथ में red food colour, orange food colour colour sorry actually में मैंने लिया है। दोनों को मिलाकर इसे फेस्टिव लुक दे देंगे। ये देखिए, इस तरह से इसके सेंटर में हम ये केसर लगा देंगे। अब ये लगेंगे बिल्कुल मार्केट स्टाइल पेड़े। अब देखो, अब इसमें हम लगा देंगे ये पिस्ता जो हमने भिगो कर रखे थे और इन पिस्ता का एक एक पीस बिल्कुल लीव्स की शेप में काट कर हमने लगा दिया है। आप इसमें डाल देंगे अपनी पसंद के अकॉर्डिंग। मैंने तो आलमंड्स भी लगाई हैं और आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग नट्स इस पर सजा सकते हैं। अब आप मुझे बताएं कमेंट बॉक्स में कि आप दिवाली पर कौन सी मिठाई बनाना पसंद करते हैं। ऐसे ही पाँच से दस मिनट में ढेरों मिठाइयाँ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। नोटिफिकेशन के ऊपर के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। तो फिर से मिलेंगे। Bye, take care and see you again. Happy Diwali advance.